अयोध्या को उसकी पैचान से बंचित किस ने किया था कैस सचने की इंडी गडवंदन से जुड़ेवे लोग इसके लिए जमेदार हैं सिराहुल गांधी और उनके सहयों की इस बात के लिए जमेदार हैं जिन्होंने नकिवल अयोध्या को बनवास दिया था बलकि सर्यू मैय के जल को भी रंचित करने का कारे किया था कौन नहीं जानता है कि अयोध्या को उसकी पैचान से बंचित करने का कारे आजादी के बाद से ही लगातार कॉंग्रेस करती रही रामलला के मंदिर पर ताला लटकाने का काम किया था हिंदों को पूजा करने से बंचित करने का काम अपने बैभों की पुनरस्थापना के लिए फिर से पुरी दुनिया को अपनी और आकरसित कर रही है तो कॉंग्रेस कैसे इसको अच्छा मान सकती है सिराहुल गांधी का वयान जोट का एक पुलंदा है सच्चाई ये है अयोध्या के अंदर 1733 करोड रुपिये केवल मुआवजिये के रूप में अयोध्या वाश्यों को प्रदेश सरकार ने उपलब्द करवाये हैं चाई वह भक्तिपत हो राम पत हो जनम भुमिपत हो चाई वह एयरपोर्ट के निर्मान का हो चाई वह 14 कोशी परिकरमा के मार्ग का हो एक एक वहां के नागरिक को जिसके नाम पे जमीन थी जिसके नाम पे दुकान थी जिसके पास दुकान का पजेशन था उन्हें पर कंपेंसेशन देने के साथ ही जो दुकाने थी जो अपने पीछे दुकान बना सकते थे उनके लिए उस प्रकार की F.R. में चूचूचूच छूड़ दी गई जिन लोगों के पास उस प्रकार की स्पेस नहीं थी उनके लिए मुर्टी लेवल कॉंप्लेक्स बना करके वहा परे हैं जूट का एक पुलंदा है उत्तर प्रदेश और अयोध्या को बदनाम करने की साजी से और भारत की छबी को अयोध्या धाम की छबी को दुनिया के अंदर खराब करने की अपनी उस्मानसिक्ता का हिस्सा है जो एक्सिटेंटल हिंदू लगातार आजादी के बाद से क इसका जवाब समय आने पर अयोध्या की जनता भी और देश की जनता भी कॉंग्रेस पार्टी और इंडी गड़बंदन को देगी